अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दोस्तों आपका एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ एक ऐसा नक्श जो आपकी मदद करेगा अपनी मोहब्बत को पाने में। जी हाँ, और आपको इस नक्श में क्या करना है कि सिर्फ कागज़ पर नाम लिखकर कागज़ को जला देना है और आप देखेंगे कि सिर्फ दो दिन के अंदर अंदर आपकी मोहब्बत, आपका प्यार आपके पास आ जाएगा। आज मैं आपको बताती हूँ कि ये तरीका कितना आसान है। बस आपको क्या करना है, ध्यान से इस वीडियो को देखना है और जो मैं आपको बता रही हूँ उसी तरह से आपको इसे करना है, क्योंकि अगर आप इसकी चाल बदल देंगे, जैसी इस नंबरों की चाल होती है उस नंबर के हिसाब से ही आपको उसका हल मिलता है। और अगर आप इसको सच में चाहते हैं कि आपकी मोहब्बत आपकी ज़िंदगी में वापस आ जाए, आपसे फिर से प्यार करने लग जाए, अगर किसी भी कारण की वजह से आपकी मोहब्बत आपसे दूर चली गई है तो आप इस नक्श को कर सकते हैं। इसे करना बहुत आसान है। सबसे पहले तो आपको एक कागज़ चाहिए होगा। इस तरह से आप एक कागज़ ले लीजिए। सादा कागज़ आपको लेना है, लकीरों वाला कागज़ नहीं होना चाहिए। ये काम आपको करना है कि कागज़ आप कोई भी ड्राइंग की किताब में से या ड्राइंग की कॉपी में से आप ले सकते हैं, वो लाइनों वाला कागज़ बिल्कुल ना लें। इस तरह से दोनों तरफ से खाली कागज़ आपको लेना है। मार्कर आपको एक लेना है, कोई भी मार्कर आप ले सकते हैं, लाल, काला, जिस भी कलर का आपके घर पे हो आप उस मार्कर का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब अब मैं आपको बताती हूँ इस नक्श को बनाने का तरीका, ध्यान से देखिएगा। और तो सबसे पहले कागज़ पे आपको लिख देना है 786, यानी कि 786 यहाँ पे लिखना है आपको। और उसके बाद नक्श बनाना शुरू करना है। इस तरह से इसको बनाना है आपको। तो आपको पहले एक बॉक्स बना लेना है पूरा, इस तरह से बना लीजिए। और उसके बाद आपको इसके बीच में एक लाइन ऐसे डालनी है, यहाँ पर एक और लकीर खींचनी है और यहाँ पर एक और लकीर खींचनी है। और उसके बाद बीच में इसको इस तरह से बंद भी करना है। ये आप देख सकते हो, इसमें टोटल 12 खांचे हैं जो हमने इसमें बनाए हैं। बल्कि अभी इसके अंदर ऐसा हो रहा है कि अगर आप इसको बनाते हैं तो जैसे अभी मैंने आपको दिखाने के लिए जो बनाया है, आपको लग रहा होगा कि कुछ खांचे छोटे हैं कुछ बड़े हैं, लेकिन आपको उस समय जब आप बना रहे होंगे तो ध्यान से बनाना है। कोई भी खांचा एक दूसरे से छोटा नहीं होना चाहिए, बड़ा नहीं होना चाहिए, सब बिल्कुल सही तरीके से होने चाहिए। और दोस्तों एक बात का ध्यान रखिएगा कि आपका जो भी आपका जो वजह है वो बिल्कुल जायज़ होनी चाहिए। किसी भी नाजायज़ वजह के लिए आप इसका उपयोग बिल्कुल ना करें, क्योंकि ये साफ दिल से अगर किया जाए तो इसका असर दो दिन के अंदर अंदर आपको दिखता है। अगर आप सच में अपने जायज़ मसले को हल करना चाहते हैं, आपकी ज़िंदगी में जो जायज़ मसला आ गया है, प्रॉब्लम आ गई है, उसे अगर आप हल करना चाहते हैं तो आप इसे ज़रूर कीजिएगा। अब आपको क्या करना है, शुरू करना है। ध्यान से देखिए, मैं इसको यहाँ से भरती हूँ और इस तरह से आपको इसे भरना है और जहाँ पर जो लिखा होगा आपको वही चीज़ वहाँ पर लिखनी है।
तो सबसे पहले यहाँ से शुरू करते हैं। यहाँ पे आपको बारह लिखना है, उसके नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको सात लिखना है, और नीचे आएंगे तो यहाँ पे नौ लिखना है, यहाँ पे लिखना है दो, फिर यहाँ से शुरू होगा फिर से ये यहाँ पर आएगा तेरह, यहाँ पे आएगा चौबीस, यहाँ पे आएगा सत्रह और यहाँ पे आएगा आठ। इस तरह से आपने दो लाइनें भर दी। उसके बाद तीसरी लाइन पर जाते हैं तो यहाँ पर आपको लिखना है एक, और उसके बाद आपको यहाँ पर लिखना है पाँच, और यहाँ पर आएगा छः, और यहाँ पर आएगा तैंतीस। इस तरह से आपको ये नक्श बना लेना है दोस्तों। अब अगर आप लड़की हैं और अगर आप इसी लड़के के लिए इसको कर रहे हैं तो सबसे पहले आपको यहाँ पर लिखना है अपने प्रेमी का नाम, अपना रियल नेम आपको उनका लिखना है। कोई भी ऐसे अगर उनका पेट नेम है, उनको घर पर उस नाम से बुलाया जाता है, वो नाम आपको नहीं लिखना है। असली में उनका नाम क्या है वो नाम आपको यहाँ पे लिख देना है। और नाम, लड़के के नाम के आगे आपको लिखना है बिन, और नीचे लिखना है आपको अपना नाम, प्रेमिका का नाम, और यहाँ पर आपको लिखना है बिनते। आप देख सकते हो इस तरह से आपको ये लिख देना है यहाँ पर। अब आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो भी लड़का है, अगर मान लो आप अपने लिए अपने प्रेमी का नाम यहाँ पर लिखते हैं तो यहाँ पर पहले आपने सबसे ऊपर लिखा अपने प्रेमी का नाम, नीचे लिखा अपना नाम। इसी तरह से अगर कोई लड़का है जो इसको कर रहा है, कोई इसी तरह से अगर कोई लड़का है वो इसको कर रहा है तो आपको ये चीज़ का ध्यान रखना है कि हमेशा लड़की के नाम के आगे आपको बिनते लिखना है और लड़के के नाम के आगे आपको बिन लिखना है। इस तरह से जब आप इसे लिख लें उसके बाद आपको इस कागज़ को इस तरह से दो बार फोल्ड करना है, ज़्यादा बार इसको फोल्ड नहीं करना है, दो बार आप इसे इस तरह से फोल्ड कर सकते हैं। और फोल्ड करने के बाद आपको क्या करना है कि आपको इसको जलाना है। जी हाँ दोस्तों, उसके बाद आपको इस कागज़ को जलाना है। और इसका एक और मैं आपको एक और चीज़ बता देती हूँ, आप चाहें तो इसको कहीं पे लिख भी सकते हैं, चाहे तो आप वीडियो का स्क्रीनशॉट ले लीजिए जिससे कि आपको याद रहेगा। तो जिस दिन आप शुरू करेंगे इस नक्श को करना, पहली बात तो ये कि आपको इसे रात के समय करना है। रात को आप इसे आठ से दस के बीच में कर सकते हैं कभी भी। दूसरी बात ये कि आप इसे ग्यारह रातों तक आप इसे करेंगे, ठीक है, ग्यारह रातों तक आपको इसे करना है। लेकिन आपकी जो, आपका जो मसला है, आपकी जो समस्या है, वो सिर्फ आपको दो दिन के अंदर अंदर आपको दिखेगा कि वो आपको सॉल्व होने लग जाएगी आपकी समस्या। तो आप इसे नोट कर लीजिए कि आपको ग्यारह रातों के लिए इसको करना है और रात के नौ बजे ही करना है। मतलब आठ से दस के बीच में आप कभी भी कर सकते हैं, लेकिन रात में ही करना है। और एक बात का और ध्यान रखें कि जब आप इस नक्श को बनाएं तो आपको इसे तुरंत जला देना है। जलाकर जो इसकी राख निकलेगी उसे आप कहीं पर संभाल के रख लीजिए। अगली सुबह आपको इसे बहते हुए पानी में बहा देना है। अगर आपको बहता हुआ पानी ना मिले आपके घर के आसपास तो आप ये भी कर सकते हैं कि किसी सुनसान जगह पर जाकर आप मिट्टी में उस राख को डाल सकते हैं, उसमें कोई समस्या नहीं है। इस तरह से आप इसे ग्यारह रातों तक ज़रूर कीजिएगा, आपकी समस्या जो है, आपका जो मसला है वो हल हो जाएगा। और मेरे वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप अपना नाम लिख के मुझे ज़रूर बताइएगा, जिससे मुझे पता चलेगा कि कौन लोग हैं, कौन भाई लोग हैं, कौन सी बहनें हैं जिन्होंने इसको ट्राई किया और उन्हें इसका फल मिला। अपना नंबर बिल्कुल मत लिखिएगा वहाँ पर। अगर आप किसी बारे में बात करना चाहते हैं तो आप हमारे नंबर पर कॉल करके बात कर सकते हैं। तो आज का हमारा वीडियो आपने देखा, उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।